Hi everyone, it's me Anjali Verma, your chemistry educator and welcome to our today's video. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक लेटेस्ट अपडेट शेयर करने वाली हूं जो कि आया है CBSE की तरफ से। तो देखो, this is the official website, आप लोगों को पता है www.cbse.gov.in। ये हमारे पास ऑफिशियल वेबसाइट है, आपको यहीं पर चले जाना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये हमारी मेन वेबसाइट खुल जाती है। This is the main website, ठीक है। जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं यहीं पर आ जाते हैं, डिस्प्ले हो जाते हैं। तो यहाँ पर एक दो तीन, तीन अपडेट्स आए हुए हैं कल। अभी मैं आपको ये वाला बताने वाली हूँ, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग वाला, ठीक है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये इंटरफेस हमारा ओपन अप हो जाएगा। This is the official circular. यहाँ पर क्या है, ये साइकोलॉजिकल काउंसलिंग के रिगार्डिंग है जो आज से शुरू होने वाली है, यानी कि फोर्टीन्थ ऑफ मे से ये स्टार्ट होने वाली है। एंड ये जो काउंसलिंग है ना ट्वेंटी फोर बाय सेवन अवेलेबल है and this is just for one week. जैसे ही रिजल्ट अनाउंस होता है, हर बार CBSE ये चीज़ करती ही है कि बहुत बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, तो वो कुछ गलत चीज़ ना कर बैठें, कोई गलत राह पे ना चले जाएं, तो फ्री साइकोलॉजिकल काउंसलिंग ये प्रोवाइड करते हैं। और ये जो फ्री साइकोलॉजिकल काउंसलिंग है ये आज से स्टार्ट हो रही है। अगर कोई भी ऐसा बच्चा है जो अपने मार्क्स से सेटिस्फाइड नहीं है, पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर रहे हैं, तो अपने पेरेंट्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ फीलिंग शेयर नहीं कर पा रहे हैं, सो इन that case यहाँ पर ये जो फ्री साइकोलॉजिकल काउंसलिंग अवेलेबल है आप इसको ले सकते हो। CBSE टेली काउंसलिंग हेल्पलाइन है, यहाँ पर 65 प्रोफेशनल्स हैं जिसमें प्रिंसिपल्स भी हैं हमारे पास, ट्रेन्ड काउंसलर्स हैं, स्पेशल एजुकेटर्स हैं from CBSE affiliated government and private schools as well, ठीक है। साइकोलॉजिस्ट हैं, तो ऑब्वियसली यहाँ पर ना आपको बहुत बेहतर तरीके से वो गाइड कर पाएंगे, अपनी जो भी फीलिंग्स है आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो। एंड इसके अलावा देखो यहाँ पर टोल फ्री नंबर भी है, so this is the number, आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो क्विकली। अगर आप लोगों को ये चीज़ें हो रही हैं, एंग्जाइटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, तो यहाँ पर यार एक बार डेफिनेटली आप लोग साइकोलॉजिकल काउंसलिंग ले सकते हो, ठीक है। तो बस यही हमारा अपडेट था। आ, इसके बारे में अपने फ्रेंड्स के साथ यार ज़रूर शेयर कर देना अगर कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो अच्छा फील नहीं कर रहा है रिजल्ट आने के बाद। सो, उसी के रिगार्डिंग ये हमारा सर्कुलर था। हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में यार, तब तक ख्याल रखना। I hope आप सभी लोगों का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया और कैसा रहा result definitely let me know in the comment box below.